हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। बच्चों, आज हम एक अध्याय पढ़ेंगे जिसका नाम है बूढ़ी माँ। बूढ़ी माँ ने धोकर दाने आँगन में रख दिए सुखाने। बच्चों, आँगन क्या होता है? घर के पास खुला इलाका जो होता है, एरिया जो होता है, उसको क्या कहते हैं? आँगन। तो बूढ़ी माँ ने क्या किया? दाने धोकर आँगन में सुखाने के लिए रख दिए। धूप पड़ी तो हुए सुहाने, आई चिड़िया उनको खाने। जैसे ही उन दानों पर धूप पड़ी तो वो क्या हो गए? सुनहरे यानी सुहाने हो गए। तभी चिड़िया आ गई उन दानों को खाने के लिए। आओ बच्चों, आओ चलकर बूढ़ी माँ की मदद करें हम। चलो बच्चों, आओ सब मिलकर क्या करें? बूढ़ी की माँ की मदद करें। और कैसे करें? चलो उड़ा दे दानों पर से बजा बजा कर ताली हम तुम। यानी दानों के ऊपर जो चिड़ियाएँ बैठी हैं, ताली बजा बजा के उन्हें हम उड़ा दें और बूढ़ी माँ की इस तरह हम मदद करें। वरना सोचो क्या खाएगी, वह तो भूखी रह जाएगी। वरना सोचो तो सही, अगर सारे दाने चिड़िया खा जाएँगी तो बूढ़ी माँ क्या खाएगी? वो तो भूखी रह जाएगी। चिड़ियों की यह फौज नहीं तो सब दाने चट कर जाएगी। चट का अर्थ होता है बच्चों खा जाना। तो अगर हमने चिड़ियों को नहीं उड़ाया तो ये चिड़ियों की फौज क्या करेगी? सारे दाने खा जाएगी। तो आओ बच्चों, आओ चलकर बूढ़ी माँ का काम करें हम। तो बच्चों आओ चलो हम सब मिलकर क्या करें? बूढ़ी माँ का काम करें। नहीं है बच्चे उनके घर में, चलो चलकर काम करें हम। बूढ़ी माँ के घर में कोई बच्चे नहीं हैं, तो क्यों ना हम ही उनका काम कर दें। तो देखा कितनी अच्छी कविता है। इसमें, इस कविता में कवि दिवीक रमेश जी ने कहा है कि हमें हमेशा बड़ों की मदद करनी चाहिए, उनके काम आना चाहिए, क्योंकि कई लोग ऐसे हैं जो अपना काम स्वयं नहीं कर सकते। तो क्यों ना हम उनका काम करके सम्मान के पात्र बन जाएं। तो उम्मीद करता हूँ बच्चों आप भी ज़रूर अपने से बड़ों का सम्मान करेंगे और उनका काम करेंगे, है ना? यही तो सीख है इस कविता में। अब आप इसका अभ्यास स्वयं कीजिए।